मैं सुशील ukjosh से उत्तराखण्ड में National Education Policy 2020-22 20 का शुभारंभ हो गया है। उत्तराखण्ड में उच्च शिक्षा में शैक्षणिक सत्र 22-23 के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020-22 का शुभारंभ हो गया है। उत्तराखण्ड में उच्च शिक्षा में शैक्षणिक सत्र 22-23 के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020-22 का शुभारंभ केंद्रीय मंत्री शिक्षा मंत्री श्री धर्मेन्द्र प्रधान, मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी, उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने किया है। बाल वाटिका से प्रारंभिक शिक्षा में उत्तराखण्ड में इसकी सबसे पहली शुरुआत की जा चुकी है। जी हाँ, केंद्रीय शिक्षा मंत्री श्री धर्मेंद्र सिंह प्रधान ने देश में सबसे पहले राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020-20 को लागू करने के लिए उत्तराखण्ड सरकार को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि आज उत्तराखण्ड में उच्च शिक्षा में इसका शुभारंभ किया गया है। बाल वाटिका से प्रारंभिक शिक्षा में उत्तराखण्ड ने ही इसकी सबसे पहली शुरुआत की है। इसके लिए उन्होंने प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी एवं शिक्षा मंत्री श्री डॉक्टर धन सिंह रावत को बधाई दी है। उन्होंने कहा, विद्वानों की भूमि है, देवभूमि है। इस देवभूमि से नई शिक्षा नीति के बेहतर क्रियान्वयन के लिए अभी अनेक विचार आएंगे। अब प्रयास करने होंगे कि आने वाले समय में शत प्रतिशत बच्चे बाल वाटिका में प्रवेश करें। उन्होंने कहा कि किसी भी देश या समाज का विकास बेहतर शिक्षा से हो सकता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 मान्य जीवन, मानव जीवन के, के सभी पहलुओं को ध्यान में रखकर बनाई गई है। शिक्षा के साथ ही बच्चों को कौशल विकास, उनके व्यक्तित्व के विकास, भाषाई विकास एवं नैतिक मूल्यों पर विशेष ध्यान दिया गया है। शिक्षा व्यक्ति की आत्मिक निर्भरता से जुड़ी हुई है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत बच्चों को तीन साल से फॉर्मूला एजुकेशन से जोड़ा जा रहा है। इसके तहत बाल वाटिका शुरू की गई है। बालिका बाल वाटिका में ती, तीन साल सीख, सीखने के बाद बच, बच्चा पहली कक्षा में प्रवेश करेगा, जबकि तब उसकी उम्र छः साल की होगी। बच्चों को नवजात से उनकी दो की इक्कीस बाईस साल की उम्र तक बेहतर एवं गुण गुणात्मक शिक्षा के लिए उत्तराखण्ड में 40 लाख बच्चों का टारगेट लेकर आगे बढ़ना होगा। तहत बाल वाटिका शुरू की गई। बाल वाटिका में तीन साल सीखने के बाद बच्चा पहली कक्षा में प्रवेश करेगा, तब उसकी उम्र छः साल की होगी। बच्चों को नवजात से, मतलब नवजात का मतलब छोटे बच्चे से उम्र से लेकर उनको 21-22 साल की उम्र तक के बेहतर गुणवत्ता शिक्षा के लिए उत्तराखण्ड में 40 लाख बच्चों को टारगेट लेकर आगे बढ़ना होगा। स्कूली शिक्षा, उच्च शिक्षा, तकनीकी शिक्षा, मेडिकल, पैरामेडिकल एवं अन्य को मिलाकर 35 लाख की व्यवस्था उत्तराखण्ड के पास पहले से ही है। उन्होंने कहा कि देश डिजिटल इंडिया की ओर तेजी से बढ़ रहा है। उच्च शिक्षा की दिशा में उत्तराखण्ड में जो नीति बन रही है वह इस दिशा में बहुत बड़ा कदम है। प्रदेश के नौजवानों को विश्व की आवश्यकता के लिए तैयार करना यह उत्तराखंड का के पास ताकत है। उत्तर मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि राज्य में राष्ट्रीय नीति 2020 बाईस बीस को लागू किए जाने किए जाने की दिशा में उच्च शिक्षा विभाग द्वारा प्रभावी एवं चरणबद्ध रूप से सकारात्मक कदम बढ़ाए गए हैं। मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि राज्य में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू किए जाने की दिशा में उच्च शिक्षा विभाग द्वारा प्रभावी एवं चरणबद्ध रूप से सकारात्मक कदम बढ़ाए गए हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में नेतृत्व एवं मार्गदर्शन में तैयार की गई नई शिक्षा नीति इक्कीसवीं सदी की नवीन आधुनिक सशक्त एवं आत्मनिर्भर भारत के निर्माण के लिए आयाम खोलने वाली नीति है। इसे इसे देश के ख्याति ख्यातिलब्ध शिक्षाविदों द्वारा तैयार किया गया है और ये नए भारत की नई उम्मीद, नई आवश्यकताओं की पूर्ति एवं सशक्त माध्यम है। यदि हम एक समृद्ध भविष्य चाहते हैं तो हमने अपने वर्तमान को सशक्त बनाना होगा। ठीक इसी प्रकार से यदि हम अपने आने वाली पीढ़ी को और भी अधिक प्रभावशाली बनाना चाहते हैं तो हमें उसके बचपन और उसकी शिक्षा पर आज भी कार्य करना होगा, आज से ही कार्य करना होगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि भारत ने संपूर्ण विश्व को ज्ञान देने का कार्य हमारा हमारे नालंदा और तक्षशिला जैसी अद्वितीय शिक्षा मंदिर शिक्षा मंदिर पूरी दुनिया में कहीं नहीं थे और यहाँ से ज्ञान अर्जित करने वालों ने संपूर्ण मानव जाति को एक नई राह दिखाई है। हमारे देश में मेधा की कभी कोई कमी नहीं रही है और एक से एक विद्वानों द्वारा शिक्षाविदों ने भारत की बौद्धिक संपदा को विस्तार दिया है। लेकिन कालांतर में आए विदेशी आक्रांताओं और शासकों ने हमारी शिक्षा व्यवस्था पर ही सबसे अधिक चोट की है और इसको तहस नहस कर दिया है। और उस उस दौर में व्यवस्थाएं ऐसी बनी बना दी गई थी जिसके बाद पढ़ाई बाद पढ़ाई का अर्थ और लक्ष्य केवल और केवल नौकरी पाने तक सीमित रह गया था। उन्होंने कहा कि 2025 में राज्य स्थापना स्थापना की रजत जयंती मनाई जाएगी, तब तक हम बेस्ट प्रैक्टिस के तौर पर क्या कर सकते हैं जो देश के लिए आदर्श बने। इस दिशा में सभी विभागों को तेजी से कार्य करने होंगे। धन्यवाद। आज के आज से इतना ही हो चुका है। धन्यवाद।